हाँ जी, चलो बात करें हम इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट की, कि आखिर उसमें बुक के अतिरिक्त क्या क्वेश्चन है। बुक के अतिरिक्त कुछ ऐसा कुछ स्पेशल नहीं है कि यार पता नहीं कुछ नई चीज़ है। एक बार देखते हैं। ये क्वेश्चन ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैंने आपसे क्लास में डिस्कशन नहीं किया था, किया रहा होगा। ये आया था एग्जाम में मई 2023 में। एक बार देख ले क्या। हाँ सर, इंडियन फर्म है, subsidiary in Singapore and SF, ठीक है, a Singapore firm and its subsidiary India face the following, ठीक है। एसएफ क्या लेना चाहता है? Rupees, SF rupees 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 rupees. मैंने क्या बोला था? स्टार लगाने के, एट ए फ्लोटिंग रेट। और आईएफ क्या चाहता है? आईएफ चाहता है सिंगापुर डॉलर फिक्स रेट पे, IF Singapore dollar fix rate. इसमें एब्सोल्यूट एडवांटेज और कंपैरेटिव एडवांटेज वाली कहानी होगी कि यार इस आईएफ को दोनों में फायदा है। हाँ बोलो, हाँ सर, किस किस में फायदा है उसको देखा जाए। फ्लोटिंग में भी फायदा है कितने परसेंट का? वन परसेंट का। और सर फिक्स में भी फायदा है कितने परसेंट का? पॉइंट फाइव परसेंट का। तो उस हिसाब से उसको लोन किस पे लेना चाहिए था? फ्लोटिंग पे। पर वो किस पे, सॉरी इसको लोन सर फ्लोटिंग में भी फायदा, पर फ्लोटिंग में ज्यादा फायदा इन कंपैरिजन टू फिक्स। तो उस हिसाब से आईएफ को लोन लेना चाहिए था फ्लोटिंग पे, पर वो ले रहा है फिक्स पे। लिख लोगे कहानी, कहानी में दिक्कत नहीं। गेन भी निकाल लोगे और गेन दिख ही रहा, गेन कितना आ रहा हमारा? पॉइंट फाइव परसेंट गेन आ रहा, पॉइंट फाइव परसेंट। अब यहां से कहानी क्या है? The amount of loan required by the both the company same at the current exchange rate. A bank है, बैंक, अब bank arrange swap, bank arrange swap करी और कमीशन कितना चाह रही है? फिफ्टी बेसिस पॉइंट्स। भाई फिफ्टी बेसिस पॉइंट्स का तो गेन हो रहा है और फिफ्टी बेसिस पॉइंट्स की कमीशन चाह रही है, तो काम ही खत्म हो गया। Fifty basis as a commission and which is to be shared equally, ठीक है, इक्वली इक्वली बांट लेंगे कमीशन भाई। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि फिफ्टी बेसिस पॉइंट्स बैंक चाह रही है कमीशन और फिफ्टी बेसिस पॉइंट्स ही तो गेन है, तो यहाँ काम खत्म हो चुका था, यहाँ गेन कुछ बच ही नहीं रहा था। लेकिन आगे लिखा IF require a minimum gain बीस बेसिस पॉइंट्स। भाई आरएफ आईएफ कितना पॉइंट टू परसेंट कमीशन गेन चाह रहा है और सर एसएफ कितना परसेंट चाह रहा है? पॉइंट वन परसेंट। तो फिर कैसे स्वैप पॉसिबल है? फिर स्वैप कैसे पॉसिबल?
क्योंकि यार कमीशन, फिर बोला कि इस डील को बैंक जो है वो तैयार है, इस डील में वो अपना कमीशन भूलने को तैयार है। That's it, बात खत्म। कमीशन कितना है? पॉइंट फाइव, इसमें से कमीशन नहीं, टोटल गेन कितना आ रहा? पॉइंट फाइव, और चूंकि बीस पॉइंट टू परसेंट इसको देना और पॉइंट वन परसेंट इसको देना, तो पॉइंट थ्री परसेंट तो इनमें बटेगा बटेगा, तो बैंक वाले को कितना मिलेगा? पॉइंट टू परसेंट, बच गया कितना? पॉइंट टू परसेंट बचा ना, तो पॉइंट थ्री परसेंट बचेगा नेट गेन, और इसको और इसके डिजायर्ड बोरिंग में से कम कर लेंगे। इसका डिजायर्ड बोरिंग है थ्री, थ्री में से पॉइंट टू परसेंट कम कर लेंगे तो इसका आंसर कितना आ जाएगा? टू पॉइंट एट परसेंट, और इसका आंसर आ जाएगा B P L R plus one point four zero percent. बाकी सब काम हो जाएगा, <clears throat> बाकी ढंग से करवा रखा है। ठीक है सर, फाइनल आंसर वही आएगा two point eight zero percent और वह ठीक है, हो जाएगा, कुछ था नहीं स्पेशल इसमें। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन मैं नहीं करवाऊंगा। गल, यहाँ टाइप जरूर एग्जाम में आया था नवंबर दो हज़ार तेईस में, पर टी बॉन्ड फ्यूचर मैं करवा चुका हूँ। सर कहाँ करवाया, सच सच बताऊँ, चीपेस्ट टू डिलीवर में आप जाओगे और रेशियो फोल्डर देखोगे, रेशियो में सेकंड नंबर के लेक्चर में, सेकंड या थर्ड मुझे याद नहीं है, पर रेशियो फोल्डर में <clears throat> टी बॉन्ड फ्यूचर मैंने करवाया हूँ। वैसे हम इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट में पढ़ना चाहिए था, पर बॉन्ड नहीं पढ़ा था हम लोगों ने, इसलिए आप वहां जाकर देखोगे रेशियो फोल्डर बना होगा, उसमें लेक्चर नंबर टू या थ्री होगा, वहां देखोगे, वहां आपको ये मिल जाएगा। ठीक है, तो ये कर लोगे। क्वेश्चन नंबर थ्री हमने नहीं किया है, तो यहाँ करने का बनता है। एग्जाम में आया था नवंबर दो हज़ार तेईस में, अच्छा क्वेश्चन आया था, इस टाइप का क्वेश्चन था, पर इंस्टीट्यूट ने ये एक दो तीन पॉइंट एक्स्ट्रा डाल दिया, ये समझाना, बाकी ये दोनों तो आता आपको, ये दोनों पॉइंट था, प्लेन वनीला स्वैप, ये दोनों था, ये तीन डाल दिया है। एक बार समझ ले कि क्या था। Suppose a dealer bank, sir bank है, यस, और बैंक ने कोट कर रखा ऑल इन कॉस्ट कितना, आठ परसेंट और एट पॉइंट टू परसेंट। इतने सब समझदार है बच्चे लोग कि आठ परसेंट अगर मैं कस्टमर हूं तो एट पॉइंट टू जीरो पे बोरो करूंगा, बैंक मुझे उधार देगा एट पॉइंट टू जीरो पर, अगर मैं बैंक में इन्वेस्ट करना चाहता हूं तो आठ percent versus six month LIBOR flat.
सर फ्लैट का मतलब क्या है? फ्लैट का मतलब जो शर्त लगाई जा रही है वो लाइबोर पे लगाई जा रही है। ऐसा नहीं कि लाइबोर प्लस टू परसेंट पे शर्त लग रही है या लाइबोर प्लस वन परसेंट पे शर्त लग रही है, हाँ, सिर्फ लाइबोर पर। और सर ऑल इन कॉस्ट का मतलब कि बैंक जो चार्ज करेगा इंटरेस्ट या जो भी है, ये इसी में सब कुछ जुड़ा, बैंक अलग से कमीशन नहीं लेगा, ठीक है जी। और सर बैंक की कमाई कितने की अगर देखा जाए तो ट्वेंटी बेसिस पॉइंट्स की। ये क्यों समझा रहे हो सर? वो इसलिए समझा रहा हूँ, आगे काम आएगा, ठीक है। इंटरप्रेट कीजिए कि बैंक ने जो कोट किया है इसको समझा के बताइए। इसमें लिखोगे क्या? इसमें लिखा है इंस्टीट्यूट ने कि यार ये ऑल इन कॉस्ट का मतलब क्या है, सब कुछ जुड़ा हुआ, फ्लैट का मतलब क्या है, बैंक कितना कमा रहा है, ये सब कुछ उसने बताया है। प्लीज़ इसको रीड कर लेना। उन्होंने लिखा ऑल इन कॉस्ट क्या होता है, उन्होंने लिखा कि आ, क्या होता है, फर्स्ट लेग क्या होता है, सेकंड लेग क्या होता है, एक लेग फिक्स होता है, एक लेग फ्लोटिंग होता है, ये तो लिख ही सकते थे। डिफरेंस है बीस बेसिस पॉइंट्स बैंक कमा रहा है, फ्लैट का मतलब क्या होता है, ठीक है सर। तो मेरे ख्याल से सफिशियंट है, मैंने आपको समझा दिया, लिख लोगे। पॉइंट नंबर टू और थ्री इंपॉर्टेंट है, बस वही समझा। पॉइंट नंबर टू और थ्री अच्छे से समझना। If firm is buying a swap, ये बैंक है सर, यस, और ये फर्म है, और ये बाई कर रहा स्वैप। बाई का मतलब मैंने आपको बता रखा था, बाई का मतलब बोरो, क्योंकि आपको बाई और सेल समझ में नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने बोरो कर। अगर हम बोरो करेंगे तो सर हम तो उधार लेंगे, बाई का मतलब बोरो, उधार लेंगे, और उधार लेंगे तो कितने पे, eight point two zero percent. तो बदले में हमको क्या देना पड़ेगा, लाइबोर। और ये गलत हो जाएगा ना यार, बोरो कर रहे तो सर हमको इंटरेस्ट देना है, अगर बोरो कर रहे तो सर हमको इंटरेस्ट देना है, कितना देना, eight point two zero percent, और बदले में क्या मिलेगा हमको, अगर हम बोरो कर रहे हैं तो हमें इंटरेस्ट देना है, उसमें हम देंगे क्या एट पॉइंट टू जीरो, और बदले में रिसीव क्या करेंगे, लाइबोर, ठीक। अगर हम बाई किया है स्वैप, और अगर सर हमने सेल किया है तो ये और ये हो गई बैंक, सर हमने सेल किया, इन्वेस्ट किया, इन्वेस्ट किया तो हमको मिलेगा, हमको मिलेगा कितना, एट परसेंट, और हमको देना क्या पड़ेगा, हमको देना पड़ेगा लाइबोर। मतलब सर हम फिक्स रिसीव करेंगे और लाइबोर देंगे, यस, ठीक, अगर हमने सेल किया तो। और फिर ये, और ये तो ऑलरेडी किया हुआ है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो ये लिखा हुआ है भाई, एक बार पढ़ लोगे। अगर हमने बाई किया है, मतलब बाई किया मतलब बोरो किया, तो सर हमको देना पड़ेगा क्या, फिक्स, और बदले में क्या मिलेगा, फ्लोटिंग। ऐसे आगे भी कर लो, बाकी क्वेश्चन, बाकी कुछ नहीं क्वेश्चन में, क्वेश्चन इजी था, ठीक है, सिर्फ थियोरेटिकल पार्ट।
ओके, चलिए अगले टॉपिक, अगला टॉपिक क्या करवाओगे सर? डेरिवेटिव हो गया, फॉरेक्स ही बचता है, अगला टॉपिक फॉरेक्स ही छोटा है, दस दस मिनट का है। जो भी ज़्यादा चेंजेस है ना वो एक तो सिक्योरिटी वैल्यूएशन में है जो नए क्वेश्चन आए, और एक पोर्टफोलियो में थे।